Hello everyone, welcome to our channel. आज हम बात करेंगे कुछ facts के बारे में related to economic survey. Initially economic survey पहले Union Budget का ही पार्ट हुआ करता था, बट आफ्टर 1964 गवर्नमेंट इसे बजट के एक दिन पहले ही पार्लियामेंट में टेबल कर देती है। The economic survey of India is prepared by chief economic adviser और प्रेजेंटली इंडिया के चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र हैं कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। तो आइए जानते हैं कि ये इकोनॉमिक सर्वे होता क्या है और इसकी इम्पोर्टेंस क्या है। किसी भी देश की तरक्की और उसके विकास के लिए ज़रूरी है उस कंट्री की इकॉनमी कितनी मजबूत है, कितनी स्ट्रांग है। लेकिन इकॉनमी की दशा और दिशा क्या है और इकॉनमी किस रफ्तार से आगे बढ़ रही है, इसको जानने के लिए इकॉनमी सर्वे बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इसके थ्रू ही हमें पता चलेगा कि हमारी इकॉनमी की कंडीशन क्या है और वो कितना ग्रोथ कर रही है। इकोनॉमिक सर्वे के थ्रू कोई भी सरकार देश की जितनी भी इकोनॉमिक डिफरेंट इकोनॉमिक फील्ड्स हैं उनमें जितने भी चैलेंजेस फेस कर रही है या फिर जो भी अचीवमेंट्स हुए हैं उनको पार्लियामेंट के थ्रू पूरे कंट्री या फिर पूरे जनता के सामने रखती है इस इकोनॉमिक सर्वे के थ्रू। इकोनॉमिक सर्वे ना केवल प्रीवियस ईयर यानी बीते साल का पूरा लेखा जोखा रखता है, बल्कि भविष्य में अर्थव्यवस्था कैसी होनी चाहिए, फ्यूचर में हमारी इकॉनमी में क्या-क्या चेंजेस होने चाहिए या फिर क्या रिफॉर्म्स लाने चाहिए, कैसी होगी हमारी इकॉनमी, इनके बारे में पूरी डिटेल्ड एनालिसिस रखता है। साथ ही इसमें अलग-अलग आर्थिक क्षेत्रों के भी आंकड़े दिए जाते हैं। ये फाइनेंस मिनिस्ट्री का बहुत ही इम्पोर्टेंट गैजेट है। हर साल ये पेश होने वाला इकोनॉमिक सर्वे जो कि बजट से पहले पेश होता है, बेसिकली ये एक फ्रेमवर्क या फिर ये एक स्ट्रक्चर क्रिएट करता है उन पॉलिसीज़ का जो गवर्नमेंट लाएगी इकॉनमी के फील्ड में या फिर इकोनॉमिक रिफॉर्म के लिए या फिर इकॉनमी से जुड़े किसी भी चीज़ के लिए। तो ये बेसिकली हम कह सकते हैं एट लास्ट कि इकोनॉमिक सर्वे सरकार की जो भी नीतियाँ हैं उनका एक फ्रेमवर्क है, उनका एक फ्रेमवर्क स्ट्रक्चर क्रिएट करता है। So this is an end. Hope you like the video. Thank you for listening.